प्यारे साथियों, आप सभी का नमस्कार। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए है। देखिए, मैथ का आप सब लोग बहुत डर रहे थे, लेकिन मैथ में मैं आपको ध्यान दीजिएगा, मैं सोचा यहाँ पे देखिए मॉडल पर आपको एक रोज एक दूंगा मॉडल पर, लेकिन मैं आपको जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है जैसा आप सॉल्व करना चाहते हैं वो सोल्यूशन वाले प्रश्नों को मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ, ठीक। और कैसे सोल्यूशन हो रहा है एकदम सिंपल भाषा में, एकदम मैं आपको जीरो से बताऊंगा, क्योंकि आप एग्जाम में जब जाएंगे ना तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि मैंने क्वेश्चन नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो एकदम जीरो से अच्छी तरीके से समझाने वाले, एकदम बेहतरीन तरीके से समझाने वाले हैं। तो क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझिएगा और एग्जाम में जा करके उस तरीके से अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है ना, ठीक है। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो आपका मॉडल पेपर है, ध्यान दीजिएगा क्या मॉडल पेपर का जो प्रश्न है आपका, ये प्रश्न आपका ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न आपका पूछा गया था 2014 में और 2016 में, और ध्यान दीजिएगा और 2016 में और 2017 में और 2022 में पूछा गया प्रश्न है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और इस टाइप के प्रश्न आपके आते हैं, जरूरी नहीं है कि यहाँ पर कॉस इनवर्स हो, साइन इनवर्स भी हो सकता है, तो कुछ भी दे सकता है, वो उसके एग्जामिनर के ऊपर है, ठीक है ना। लेकिन आपको टाइप यही आएगा, ठीक। तो इसमें देखिए कैसे हम सॉल्व करेंगे इसको, मैं आपको थोड़ा बताने का प्रयास करूंगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर आपका क्वेश्चन दे रखा है कॉस इनवर्स चार बटे पाँच बराबर टेन इनवर्स चार बटे पाँच, ठीक। तो मान लेते हैं इसमें हम माना, क्या मान लेते हैं, माना हम मान लेते हैं, मान लेते हैं कि कॉस इनवर्स, क्या मान लेते हैं, कॉस इनवर्स चार बटे पाँच, क्या मान लेते हैं, कॉस इनवर्स चार बटे पाँच बराबर क्या मान लेते हैं, यक्स। तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे, देखिए इधर क्या है, इनवर्स है, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, कॉस यक्स बराबर क्या हो जाएगा, चार बटे पाँच, क्या हो जाएगा, चार बटे पाँच। अब देखिए बराबर हम इसको क्या लिख सकते हैं, सेक यक्स, क्या होता है, सेक यक्स बराबर क्या लिख सकते हैं, पाँच बटे चार, ठीक। कैसे, क्योंकि ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ पर ध्यान दीजिएगा इधर क्या है, कॉस यक्स है, कॉस यक्स है, इसका उल्टा क्या होता है, सेक यक्स होता है, तो सेक यक्स इसका उल्टा होता है तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, पाँच बटे चार हो जाएगा। तो ये बात आपको समझ में आई। और आप लोग जानते हैं, फार्मूला भी जानते हैं, कॉस यक्स बराबर क्या होता है, वन अपान सेक यक्स होता है, तो इसका उल्टा ही तो हुआ ना, तो अब इसका उल्टा भी यहाँ पर ही हो जाएगा, ठीक है ना। आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, इसको आप इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे आप मैं पूछूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन अपान सेक यक्स भी हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे चार बटे पाँच, ध्यान दीजिएगा। तो चार बटे पाँच, चार बटे पाँच, ये पाँच ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, पाँच बटे चार, वही चीज़ आए। और सेक यक्स को भी उल्टा कर देंगे इस तरीके से, ठीक। तो यहाँ पर बराबर सेक यक्स बराबर का जगह जा, क्या हो जाएगा, पाँच बटे चार। तो यहाँ पर आपका आ गया ये, ठीक।
अब देखिए हम क्या हो जाएगा, अब देखिए क्या करना है हमें, अब आपको क्या करना है, करना है कि टेन स्क्वायर एक्स, क्या टेन स्क्वायर एक्स, ठीक, बराबर क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स, ठीक, माइनस वन बराबर क्या होता है, ध्यान दीजिएगा पाँच बटे चार का होल स्क्वायर माइनस वन बराबर क्या हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, चार का स्क्वायर सोलह, तो यहाँ पे पच्चीस बटे सोलह माइनस वन, इसको सॉल्व करेंगे तो ध्यान दीजिएगा पच्चीस माइनस सोलह बटे सोलह बराबर क्या हो जाएगा, इसको करेंगे तो नाइन अपान सिक्सटीन, क्या हो जाएगा नाइन अपान सिक्सटीन आपका ये हो जाएगा। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, अब हमें क्या मालूम है, इसलिए टेन एक्स, क्या टेन एक्स बराबर क्या हो जाएगा थ्री बाई फोर बराबर क्या हो जाएगा यक्स बराबर क्या हो जाएगा टेन इनवर्स, क्या हो जाएगा tan inverse three by four, ठीक है ना। तो या आप यहाँ लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कॉट इनवर्स, मैंने आपको बताया ना कास का उल्टा सेक टू टेन का उल्टा कॉट, तो क्या हो जाएगा कॉट इनवर्स क्या हो जाएगा चार बटे पाँच बराबर क्या हो जाएगा टेन इनवर्स, क्या हो जाएगा tan inverse three by four, ठीक है ना। ये आपका हो जाएगा आंसर, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर, आपको आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं अगला क्वेश्चन जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट वो भी है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपके लिए क्या है, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि टू ए माइनस बी आपको निकालना है, टू ए माइनस बी निकालना है, और हमें क्या दे रखा है, ए बराबर दे रखा है कितना वन टू थ्री और टू थ्री वन, और बी बराबर कितना दे रखा है थ्री माइनस वन और थ्री माइनस वन जीरो और टू, ठीक है ना, इतना हमें दे रखा है। तो मेरे प्यारे दोस्त मैं आपको बताना चाहता हूं, ध्यान दीजिएगा, हमें पहले क्या निकालना होगा, टू ए को निकालना होगा। तो ध्यान दीजिएगा, या आप डायरेक्ट रख कर भी निकाल सकते हैं, कोई इसमें इशू वाली बात नहीं है। तो हमें क्या दे रखा है two into A minus B, ठीक, ये हमें दे रखा है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो यहाँ पर टू हो जाएगा और ए का मान कितना है, ए का मान कितना है one two three two three one, ठीक है ना, और माइनस बी का मान कितना है three minus one three minus one zero two, ठीक है ना। अब देखिए इसको जब हम सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो टू का मल्टीप्लाई अंदर करेंगे तो क्या हो जाएगा, अंदर हो जाएगा टू, और यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर, यहाँ पर क्या होगा सिक्स, यहाँ पर क्या हो जाएगा फोर, यहाँ पर सिक्स और यहाँ पर टू, ठीक, माइनस क्या हो जाएगा three minus one three माइनस वन, ज़ीरो और टू, ठीक है ना। जब इसको हम सॉल्व करेंगे मेरे प्यारे दोस्त तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा टू, और यहाँ पर अगर देखा जाए तो two minus three, two minus three क्या हो जाएगा, टू माइनस थ्री क्या हो जाएगा, minus one, four minus one यानी कि माइनस माइनस प्लस वन यानी फाइव, ठीक। और जब इसको करेंगे ध्यान दीजिएगा क्या हो जाएगा थ्री, और यहाँ पर क्या हो जाएगा फाइव, ठीक है ना, चार एक माइनस यानी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार एक पाँच, ठीक। और यहाँ पर क्या हो जाएगा छः, छः प्लस जीरो, ठीक है ना, माइनस जीरो आपका हमको हो जाएगा टू इन माइनस टू यानी कि आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर जीरो आपका हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन ऐसे ही आपसे पूछेगा दो नंबर में, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपके पास, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप देखिए ये क्वेश्चन आपका बहुत बार पूछा गया है, क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो देखिए ये पूछकर मैं आपको बता दूं, क्वेश्चन बहुत ही ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, आपको इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझना है, ध्यान दीजिएगा। आपको दे रखा है यदि यक्स का वास्तविक, यक्स एक क्या है वास्तविक संख्या है, तो x square minus eight x plus सत्रह का निम्नतम मान क्या होगा। तो दे रखा है, मान लेते हैं, माना क्या मान लेंगे हम, माना मान लेते हैं एफ ऑफ यक्स बराबर कितना, x square minus eight x, ठीक है ना, और प्लस सत्रह, ठीक है ना, ये आपको दे रखा है। तो एफ ऑफ डैश यक्स मतलब एक बार इसका अवकलन करने पर इसका मान कितना हो जाएगा टू यक्स, यक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे टू यक्स, क्योंकि देखिए d by d x, x की पावर एन का क्या होता है अवकलन एन इंटू यक्स की पावर एन माइनस वन, ठीक, इसका अवकलन आपका ये होता है। तो यहाँ पर आप कर लेंगे, देखिए टू एक्स स्क्वायर है तो टू को यहाँ लाएंगे आगे और एक्स की पावर एन माइनस वन आपका ये हो जाएगा माइनस, माइनस ध्यान दीजिएगा माइनस यहाँ पर एट इंटू एक्स का क्या हो जाएगा वन यानी कि एट, ठीक है ना, और बाकी जीरो हो जाएगा, बाकी अब ध्यान दीजिए जीरो है। अब चूंकि एफ डैश एक्स बराबर जीरो तो बराबर क्या हो जाएगा एक्स बराबर फोर, ठीक है ना। तो अब क्या हो जाएगा, अब f double dash into x बराबर क्या हो जाएगा two is greater than zero, ठीक है ना। यहाँ पर क्या हो जाएगा यक्स बराबर चार स्थानीय, यहाँ लिखेंगे स्थानीय क्या हो जाएगा निम्नतम बिंदु है, क्या है निम्नतम बिंदु है, ठीक है ना, ये आप कर देना है। तो इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ लिखेंगे चूंकि यक्स बराबर यक्स बराबर क्या हो जाएगा चार पर, चार पर निम्नतम मान, क्या निम्नतम मान एफ ऑफ फोर क्या हो जाएगा यहाँ पर? Four into four four into four minus eight into four plus सत्रह बराबर एक आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगर मैं इस क्वेश्चन के बारे में बात करूं तो ये क्वेश्चन मैं आपको बता दूं, आपका क्वेश्चन लगातार ध्यान दीजिएगा तेरह में पूछा गया है, चौदह में पूछा गया है और यहाँ पर सोलह में पूछा गया और अट्ठारह में पूछा गया है, ठीक है ना, 2018 में पूछा गया और बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर दे रखा है वक्र, क्या दे रखा है वक्र, y बराबर y स्क्वायर बराबर क्या दे रखा है फोर ए एक्स, क्या दे रखा है फोर ए एक्स, ठीक। तो समीकरण ध्यान दीजिएगा, समीकरण क्या, समीकरण ध्यान दीजिएगा एक का, यहाँ पर इसको हम मान लेते हैं समीकरण नंबर एक, ठीक। अब हमें क्या देखा, वक्र दे रखा है और बिंदु दे रखा है, ठीक। अभिलंब का समीकरण आपको निकालना, अभिलंब, ठीक है ना। तो अभिलंब जो रेखा उस पर होगी उसका समीकरण आपको निकालना है। तो हम क्या करेंगे, समीकरण नंबर एक का, ध्यान दीजिए, समीकरण नंबर एक आपके पास क्या है, वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स का हम क्या करेंगे, का यक्स के सापेक्ष क्या करने पर, यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष क्या करने पर, अवकलन करने पर, क्या करने पर, अवकलन करने पर, ठीक है ना। ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। चलिए ध्यान दीजिएगा, अब देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा टू वाई, ध्यान दीजिएगा इसका जब अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा टू वाई, ठीक, क्या हो जाएगा टू वाई और d y upon d x. क्यों, हम देखिए वाई स्क्वायर का किया, वाई आगे आएगा, वह टू माइनस वन यानी टू वाई, और पुनः वाई क्या करेंगे d y upon d x, क्योंकि हम एक्स सापेक्ष कर रहे हैं तो वाई का क्या हो जाएगा d y upon d x बराबर क्या हो जाएगा फोर ए, क्या हो जाएगा फोर ए, ठीक है ना। या ध्यान दीजिएगा, या आपका क्या हो जाएगा d y upon d x, क्या हो जाएगा d y upon d x बराबर क्या हो जाएगा टू ए अपान, क्योंकि टू से टू यानी फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या टू ए अपान वाई आपका बचेगा, ठीक है ना। तो इसलिए क्या हो जाएगा, इसलिए बिंदु क्या, बिंदु ए टी स्क्वायर, ठीक है ना, कामा टू ए टी, ठीक, पर स्पर्श रेखा, क्या स्पर्श रेखा का, रेखा की प्रवणता क्या निकालेंगे, प्रवणता निकालेंगे, ठीक है ना। अभी आपको मैं बताता हूं, तो प्रवणता निकालेंगे यहाँ पर, तो प्रवणता क्या हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा, यम बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, यम बराबर आपका होता है डी, ध्यान दीजिएगा, d y upon d x into a t square comma two a t बिंदु पर, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा टू ए अपान वाई का मान कितना है टू ए टी, यहाँ पर रखेंगे टू ए टी ठीक है ना, बराबर क्या हो जाएगा, टू ए से two A cancel, one upon T बचेगा, ठीक, ये आपका हो जाएगा, ठीक है ना, इतना आपका बचेगा। अब देखिए तब बिंदु क्या निकालेंगे, तब बिंदु, बिंदु ए टी स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा, तब बिंदु क्या हो जाएगा हमारा, बिंदु क्या हो जाएगा, A T square comma two A T, ठीक, पर अभिलंब, क्या पर अभिलंब, अभिलंब की प्रवणता, की प्रवणता, ठीक है ना, तो प्रवणता क्या हो जाएगी, कैपिटल एम बराबर क्या हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा, माइनस एक बटे एम, ठीक, एक बटे एम बराबर माइनस टी, ठीक है ना। अब देखिए जो सूत्र होता है अभिलंब का समीकरण, ये आपकी प्रवणता हो गई, अभिलंब की प्रवणता हो गई, ये स्पर्श रेखा की प्रवणता हो गई, ठीक। तो यहां से हम क्या निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा, सूत्र क्या होता है, सूत्र आपका होता है y माइनस वाई वन, क्या होता है मेरे प्यारे दोस्त, y माइनस वाई वन बराबर कैपिटल एम, क्या है, अभिलंब की प्रवणता है, और इंटू क्या हो जाएगा, x माइनस एक्स वन। देखिए हमने रेखा की प्रवणता किस लिए निकाली, अभिलंब की प्रवणता निकालने के लिए, ठीक, और अभिलंब की प्रवणता हमें सूत्र में रखा है, और बिंदु किस पर, से बिंदु, बिंदु क्या है, A T square comma two A T पर, ठीक है, टू ए टी पर अभिलंब समीकरण क्या निकालेंगे, क्या निकालेंगे, अभिलंब समीकरण, ठीक है ना, अभिलंब समीकरण। तो यहां पर क्या हो जाएगा, अभिलंब समीकरण क्या हो जाएगा, y, वाई वन का मान कितना है, two A T, Y minus two A T, ठीक, ये आपका हो जाएगा बराबर, इसका मान कितना है, एम का मान माइनस टी, ठीक, और इंटू यहाँ पर क्या हो जाएगा, यक्स माइनस ए टी का स्क्वायर, क्या ए टी का स्क्वायर, क्योंकि यक्स वन कितना है, ए टी का स्क्वायर, या आप लिखा लिख लेंगे इसको y बराबर क्या हो जाएगा, y minus two A T, y minus two A T बराबर क्या हो जाएगा, minus T x plus A T cube, या आप लिख सकते हैं इसको y प्लस टी एक्स, क्योंकि इस माइनस टी एक्स इधर ले आएंगे तो प्लस टी एक्स बराबर two A T plus A T का क्यूब, ठीक है ना। ये आपका समीकरण हो जाएगा जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो इतनी बात आपको समझ में आई, आई होप आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। चलिए और क्वेश्चन को अच्छी तरीके से सॉल्व करते हैं, क्योंकि देखिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं, तो आपको सेम टू सेम पैटर्न ऐसे ही मिलेगा। तो इन क्वेश्चन को जरूर पढ़िएगा अच्छी तरीके से, ठीक है ना, क्योंकि आपको इतनी अच्छी तरीके से मैं यहाँ पर बता रहा हूँ तो आप अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी आपके लिए एक क्वेश्चन है जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि Integration upper limit in lower limit one, तो d x upon d one plus x square किसके बराबर है ये आपको बताना है। तो मान लेते हैं हम क्या मान ले, इसको सॉल्व करेंगे, ठीक, इसको भी सॉल्व करने का तरीका, और जिस बच्चों को मालूम है ना सॉल्व करना चाहता है, जिस साथी को हमारे मालूम है कि सॉल्व इस तरीके से होगा, वो क्वेश्चन को भी सॉल्व करते रहें, ठीक है ना, अपनी कॉपी में। जैसे मैं क्वेश्चन लिखूं तो आप अपनी कॉपी में भी सॉल्व करते रहें, ताकि आपको देखिए मैथ का मतलब ही है आप देख कर नहीं कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं आप, ठीक है ना। जो क्वेश्चन मैं यहाँ पे करा रहा हूँ उसको आप प्रैक्टिस भी करिए अपने कॉपी में, ठीक है ना, ताकि आपको एकदम बेहतरीन तरीके से ऐसा ना लगे कि यहाँ पर क्वेश्चन को नहीं आया, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्त, क्या हो जाएगा यहाँ पर इंटीग्रेशन वन अंडर रूट थ्री, ठीक है ना, और क्या दे रखा है d x upon one plus x square दे रखा है, ठीक है ना। अब इसको हम देखेंगे तो सूत्र हमारा क्या होता है, एक सूत्र होता है क्या, इसको जब समाकलन करेंगे टेन इनवर्स क्या होता है, टेन इनवर्स यक्स, और यहाँ पर क्या हो जाएगा अपर लिमिट और नीचे क्या हो जाएगा आपकी लोअर लिमिट, ठीक है ना। तो बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, बराबर आपका हो जाएगा इंटीग्रेशन टेन इनवर्स, नहीं यहाँ पर आपका बड़ा कोष्टक रहेगा टेन इनवर्स, ठीक, under root three minus tan inverse, ठीक है ना, वन, ठीक, बराबर क्या हो जाएगा पाई बटे थ्री या pi by three minus pi by four, ठीक, बराबर पाई बाई ट्वेल्व, ठीक, ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ हम एलसीएम लेंगे क्या, बारह एलसीएम लेंगे। जब बारह एलसीएम लेंगे तो क्या आप तीन चौक बारह यानी चार पाई और माइनस थ्री पाई यानी टू, एक पाई बचेगा बटे बारह आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। और एक क्वेश्चन मैं आपको और बताऊंगा इसमें, जो कि बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो सभी लोग क्या करेंगे, अच्छी तरीके से सॉल्व करेंगे और अच्छी तरीके से बताने का भी प्रयास करेंगे। और जितने साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं ना, क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करिए, आप सभी लोग क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करिए इसको, ठीक है ना। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्या दे रखा है, आई बराबर मान लेते हैं, माना आई बराबर क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स, ठीक, सेक एक्स, ठीक, इंटू वन प्लस क्या हो जाएगा टेन एक्स, ठीक, इंटू डी एक्स, ठीक है ना। तो बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स सेक एक्स, ठीक, हम क्या करें इसका अंदर मल्टीप्लाई कर दिए, तो ध्यान दीजिएगा हम क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे ई की पावर सेक एक्स, और इसको सॉल्व करते हैं, आप लोग भी सॉल्व करते रहिए, sec x plus sec x into tan x, ठीक, क्या हो जाएगा tan x into d x. हम इस सेक एक्स का अंडर मल्टीप्लाई कर दिए, अंदर गुणा कर दिए, तो यहाँ पर देखिए वन होगा तो सेक एक्स प्लस इसके साथ होगा तो sec x into tan x, ठीक। अब यहाँ पर आपका डी एक्स हो जाएगा।
अब इसका हम क्या करेंगे, अलग अलग समाकलन करेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, अगर हम ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ पर देखें तो d upon d x sec x into tan x क्या होता है हमारे पास, क्या होता है, सेक एक्स ही होता है, क्या होता है, सेक एक्स ही होता है, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अगर मैं देखूं तो मैं आपको बता दूं, तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे ना तो क्या हो जाएगा आपका, आपका हो जाएगा e की power x sec x plus c, ठीक है ना। आपका ये आंसर हो जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप कर लीजिएगा इसको, ठीक है ना। तो ये आपको कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इस तरीके से आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करवाते रहेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।